ASSALAM O ALAIKUM, welcome back in my YouTube channel. मैं homeopathic DR HABIBA AKHTER, आप सबका welcome मेरे यूट्यूब चैनल पे। लास्ट वाली वीडियो जो कि vit B twelve पे थी, आप लोगों ने उसे बहुत पसंद किया, बहुत शुक्रिया आप सबका। आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो एक और विटामिन है, vit C। क्योंकि ये रमज़ान चल रहे हैं, रमज़ानों में आ, हम अपनी यानी बैलेंस डाइट नहीं कर पाते, हमें ये नहीं समझ आता कि हम ऐसी क्या चीज़ लें क्या चीज़ ना लें, हमारी body में किसकी deficiency हो रही है किसकी नहीं हो रही। कभी किसी को कोई मसला होना शुरू हो जाता है, कभी किसी को कोई। आगे मैं आपको इसके सिम्टम्स बताऊंगी deficiency के, vit C के, तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये हमारी body के लिए कितना नेसेसरी है। सबसे पहले तो विटामिन, vit C कैसे डिस्कवर हुआ मैं आपको ये बताऊंगी। बहुत सालों पहले आ, बहुत से लोग थे जिनको एक ही तरह की बीमारी होना शुरू हो गई थी, जिसमें गम से यानी मसूड़ों से खून आना, इसके अलावा दांतों का अपनी जगह को छोड़ देना, दांतों का भुरभुरा हो जाना, तो ये तमाम सिम्टम्स बहुत से लोगों में आ रहे थे। तो जब उन लोगों ने यानी जो रिसर्चर्स थे, जब उन्होंने रिसर्च की कि क्या वजह बन रही है, क्या ऐसे कॉज है जिसकी वजह से सबको एक जैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, तो उनको पता चला ऐसी चीज़ें वो लेते ही नहीं थे जिनमें vit C मौजूद होता था। तो जिसकी वजह से जब उन्होंने वो चीज़ें उनको खिलाना शुरू की, उनको वो सप्लीमेंट देना शुरू किए, तो वो जो त-, तमाम लोगों में सिम्टम्स आ रहे थे वो ख़त्म हो गए। तो vit C आ, हमें किन किन चीज़ों से मिलता है मैं आपको ये भी बता दूं। सबसे पहले vit C जो है वो हमें फलों में, तर्श फलों में यानी कि माल्टा, किन्नू, ऐसे जो खट्टे हैं, लीमू में, ये हमें वेजिटेबल्स में ये हमें काफ़ी मिकदार में मिलता है। तो मैं यहाँ पर एक चार्ट लगा दूँगी ताकि आपको इजी हो देखने में कि कौन से फ्रूट्स या कौन से वेज, वेज में आपको vit C की मिकदार ज़्यादा से ज़्यादा मिलती है। इसके अलावा वो बीमारी कौन सी थी, उसको सकरवी कहते थे। जब वो डायग्नोस हुई वो बीमारी तो उसको सकरवी कहा गया और vit C की deficiency की वजह से वो बीमारी हुई थी। अब मैं आपको एक एक करके बताऊंगी कि vit C हमारी body में कितना इम्पॉर्टेंट है। फिर मैं आपको बताऊंगी vit C की deficiency से क्या क्या सिम्टम्स, क्या क्या अलामात आपकी body में पैदा हो सकती हैं। Vit C हमारी body में तीन बहुत ही अहम काम करता है। सबसे अहम काम ये कोलेजन सिंथेसाइज करता है, यानी कोलेजन की एक तरीके से फॉर्मेशन करता है। कोलेजन एक तरीके का प्रोटीन होता है जो कि हमारी स्किन के लिए, हमारे कनेक्टिव टिश्यूज़ के लिए बहुत नेसेसरी होता है। अगर vit C की deficiency हो जाए तो हमारे जो टिश्यूज़ होंगे, जो मसल्स होंगे, वो लूज़ होना आपस में, यानी उनमें कनेक्टिविटी नहीं पाई जाएगी, वो सेपरेट हो जाएंगे। लेगामेंट्स के लिए ये बहुत नेसेसरी होता है, ये बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है, आ, क्योंकि कोलेजन तमाम चीज़ों में बहुत गहरा असर रखता है। तो अगर कोलेजन नहीं बनेगा, vit C की deficiency होगी, तो हमारे मसल्स, हमारे टिश्यूज़, हमारी बोन्स, हमारे लेगामेंट्स, सारी चीज़ें डिस्टर्ब होंगी। इसके अलावा ये एक और बहुत अहम रोल प्ले करता है, ये हमारी body में एज आ एंटीऑक्सीडेंट।
काम करता है। एंटीऑक्सीडेंट मतलब कुछ फ्री रेडिकल्स, कुछ बैड मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि हमारी body को हार्म करते हैं, हमारी body में आ, कुछ ऐसे यानी बैड मॉलिक्यूल्स जनरेट करते हैं, बैड सेल्स पैदा करते हैं, जिसकी वजह से हमें कैंसर, हार्ट डिजीज़ जैसी बड़ी बीमारियां हो सकती हैं। तो ये हमारी body में एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम करता है। अगर ये हम इसका जैसे जितना हमें डेली यूज़ चाहिए होता है। अच्छा, मेन थिंग इसकी ये है कि हमारी body में ये कहीं सेव नहीं हो सकता। आप डेली के तौर यानी बुनियाद पे आपको इसकी कमी पूरी करनी है, जितनी आपकी body को नीड है आपको वो लेना है, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी कि एक मेल फीमेल को कितनी नीड होती है। तो यानी हमारी body में हम इसको स्टोर, अगर आप सोचें स्टोर करने का, तो ये स्टोर नहीं होता है। डेली आप खाएंगे, डेली आपकी body को लगेगा, तो यानी आपको डेली इसका पोर्शन लेना ज़रूरी है जितनी आपकी body को नीड है। तो हम बात कर रहे थे एंटीऑक्सीडेंट पे। तो अगर हमारी body में अगर हम इसको रेगुलर लेंगे, इसकी कमी body में नहीं होने देंगे, तो ये हमारी body में उन फ्री रेडिकल्स को किल कर देगा और हमें बड़ी बीमारियों से बचाएगा। सेकेंड थर्ड जो है इसका वो है इम्यून सिस्टम की इम्प्रूवमेंट। जो मैंने प्रीवियस आपको दो पॉइंट बताए उनमें ये बात क्लियर हो चुकी होगी कि ये क्यों हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत नेसेसरी है। अब हम बात करते हैं इसकी deficiency पे कि vit C की deficiency हो जाए तो कौन कौन से सिम्टम्स, कौन कौन से alamaat यानी साइन एंड सिम्टम्स जो हैं आपकी body में हमें देखने में नज़र आते हैं, आपको ख़ुद देखने में नज़र आएंगे। सबसे पहले जैसे कि मैंने स्कर्वी कहा, आपके जो गम्स होंगे वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएंगे, ज़रा से टच से उनमें ब्लड आना शुरू हो जाएगा, दांत जो होंगे अपनी जगह छोड़ देंगे, उनमें मोबिलिटी पाई जाएगी यानी हिलना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा कुछ लोगों के दांत जो होते हैं वो थोड़े थोड़े करके थोड़े थोड़े यानी ज़र्रात के तौर पे वो झड़ना शुरू हो जाते हैं। तो ये भी vit C की deficiency से होता है। अगर आप ऐसे फ्रूट्स, ऐसे वेजिटेबल्स आप लेंगे जिनमें vit C पाया जाता है तो ये तमाम alamaat ख़त्म हो जाएंगी। इसके अलावा एक और alamaat है वो है आर्थराइटिस। अब आर्थराइटिस में भी दो तरीके के आर्थराइटिस होते हैं, एक इन्फ्लामेटरी आर्थराइटिस जिसको हम रूमेटाइटिस आर्थराइटिस कहते हैं, जो एज किसी भी एज में आपको हो सकता है। एक डीजनरेशन वाला आर्थराइटिस है जिसको हम ऑस्टियो आर्थराइटिस कहते हैं, जो कि ओल्ड एज में होता है, इसमें ऑस्टियोपोरोसिस भी हो सकता है। तो अगर आपको vit C की deficiency है तो आपको जोड़ों में दर्द रह सकता है, भले वो एज कोई सी भी हो। अगर आप vit C को सप्लीमेंट्स या जैसे कि मैंने कहा जिनमें vit C मौजूद होता है, आप वो चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो आपका आर्थराइटिस भी क्योर हो जाएगा। ये हमारे खून की कमी में बहुत गहरा असर रखता है। जैसे कि लास्ट टाइम vitamin B twelve की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आप CBC की रिपोर्ट करवाएंगे तो वहाँ पे अगर विटामिन बी ट्वेल्व की deficiency होगी, विटामिन बी ट्वेल्व की deficiency की वजह से आपको ब्लड की कमी होगी, तो वहाँ पर जो टर्म यूज़ होगी वो यूज़ होगी माइक्रोसाइटिक मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। लेकिन अगर आप CBC की रिपोर्ट करवाएंगे और वहाँ पे अगर टर्म यूज़ होगी माइक्रोसाइटिक जस्ट, तो इसका मतलब है आपकी body में vit C की deficiency है, उसकी वजह से आपको आयरन की deficiency हुई है, क्योंकि आयरन की एब्जॉर्प्शन का काम vit C करता है। और माइक्रोसिटिक एनीमिया का मतलब होगा कि जो आपके आरबीसीज का साइज़ होगा वो छोटा हो जाएगा, वो ब्लड में, body में प्रॉपर तौर पे आयरन को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। vit C बहुत कम लेते हैं या आपकी डाइट में है ही नहीं मौजूद तो आपकी फेस पे रिंकल आना शुरू हो जाएंगे, भले आपकी एज वो ना हो, क्योंकि एक एज वाइज भी रिंकल्स आते हैं, लेकिन भले आपकी एज वो ना हो, लेकिन आप अगर vit C बहुत कम लेते हैं तो आपके फेस पे रिंकल्स आना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे एक बात मैं और बता दूं कि अगर आप vit C बहुत ज़्यादा लेते हैं तब भी आपके फेस पे रिंकल्स आना शुरू हो जाएंगे, भले आपकी एज उतनी ना हो जितनी एज में नेचुरली तौर पर रिंकल्स आना शुरू होते हैं। आपकी body में vit C की deficiency है तो आपके जो ज़ख़म है, जो भी body में चोट लगी है, कोई ज़ख़म है, वो देर से हील होगा। तो अगर पेशेंट, शुगर पेशेंट के भी देर से हील होते हैं, लेकिन उनका केस बहुत अलग होता है। लेकिन अगर नॉर्मल है, कोई बच्चा है, कोई जैसे अडल्ट है और उनका ज़ख़म हुआ है और काफ़ी टाइम हो गया, वो हील में होने में नहीं आ रहा, तो हो सकता है उनको vit C की deficiency हो। वो अपनी डाइट पे गौर करें, क्योंकि vit C तो आप ऑलरेडी अपनी डाइट को आप ये देख सकते हो कि आप पूरे दिन में कितना क्या मील ले रहे हो, उस मील में vit C है या नहीं है, वो तो आपको ख़ुद ही पता चल जाएगा, क्योंकि मैंने बताया विटामिन कुछ वेजिटेबल और तर्श फ्रूट में होता है, आप फ्रूट्स खाएं ताकि आपको deficiency ही ना हो इस चीज़ की। अगर vit C की आपकी body में deficiency है, जैसे कि आजकल रमज़ान चल रहे हैं, सब रोज़े रख रहे हैं, तो इस दौरान कुछ लोग होते हैं फ्रूट्स नहीं लेते, बहुत कम डाइट लेते हैं, सुबह सहरी में भी कुछ ऐसा नहीं लेते जिसमें vit C हो, तो उनको डायरिया यानी स्टमक अपसेट रहना शुरू हो जाता है, उनको डायरिया रहना शुरू हो जाता है। तो उनको ज़रूरत है अफ्तारी के टाइम या सहरी के टाइम कुछ ऐसा लें, ख़ासतौर पर अफ्तारी के टाइम फ्रूट्स खाएँ, कीनू खाएँ या ऐसी चीज़, यानी अगर आप कोई ड्रिंक बना रहे हैं तो उसमें लीमू आप निचोड़ लें, क्योंकि लीमू में भी काफ़ी मिकदार में vit C होता है। तो आपको सिर्फ vit C लेना है, अब वो किसके थ्रू आप ले रहे हैं वो आप पर डिपेंड करता है। तो अगर आप vit C अपने डेली रूटीन में नहीं ले रहे तो आपका, जैसे कि मैंने कहा, स्टमक अपसेट हो सकता है, आपको डायरिया भी हो सकता है। तो अगर आप vit C वाली चीज़ें लेंगे तो आपका डायरिया भी ख़त्म हो जाएगा, जो स्टमक अपसेट हुआ है वो भी नॉर्मल हो जाएगा। एक नॉर्मल मैन को, जो यानी एक मेल है, उसको डेली के तौर पर 90 टू 95 मिलीग्राम vit C की डेली तौर डेली के तौर पे ज़रूरत होती है। उसी तरह एक नॉर्मल फ़ीमेल को seventy five milligram daily vitamin C की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर प्रेग्नेंट वुमेन है या लैक्टेशन पीरियड में है फ़ीमेल, तो उसको एमजीज़ बढ़ाने यानी मिलीग्राम जो है वो बढ़ाने पड़ेंगे। तकरीबन तकरीबन eighty five to one twenty तक अगर वो नॉर्मली डेली तौर पे ले रहे हैं तो वो उनके उनके लिए बिल्कुल ठीक है। लेकिन वो लोग जो कि स्मोकिंग करते हैं या ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, काम करते हैं या उनका घर से निकलना बहुत ज़्यादा है और बाहर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होती है, तो वो जो पॉल्यूशन है, वो जो स्मोकिंग है, भले आप स्मोकिंग नहीं करते, आप किसी ऐसे बंदे के पास खड़े हुए हैं जो स्मोक कर रहा है तो वो जो स्मोक है बेसिकली वो आपके अंदर उसको डैमेज करेगी, उसको डिस्ट्रॉय करेगी। तो उन लोगों को चाहिए जो उनका, जैसे मैंने अभी बताया एक मेल को 75 परसेंट तो मेल को चाहिए अगर वो सिगरेट पीते हैं या पॉल्यूटेड एरियाज़ में काम करते हैं या उनका घर से बाहर निकलना बहुत ज़्यादा होता है मेल्स का ख़ास तौर पे, तो पॉल्यूशन वगैरह का सामना उनको करना ही पड़ता है। तो उनको चाहिए वो 75 में प्लस करें 35 यानी 35 एक्स्ट्रा मिलीग्राम उनको vit C की ज़रूरत होती है, उनको लेना चाहिए। ये तमाम सिम्टम्स थे जो मैंने आपको बताया कि अगर आप vit C नहीं लेंगे तो आपको इन तमाम सिम्टम्स का सामना करना पड़ सकता है। Vit C वैसे कोल्ड और फ्लू में यूज़, यानी अगर आपको कोल्ड है, फ्लू है हुआ हुआ है आपको, तो vit C उसमें कोई इतना ज़्यादा असर यानी अमल दखल नहीं रखता। लेकिन ये रिसर्चेस में ये बात आई है, प्रैक्टिसेस में लोगों की ये बात आई है, हम ख़ुद भी अपने क्लिनिक में पेशेंट्स को ये चीज़ रिकमेंड करते हैं कि अगर आपको फ्लू है, आपको कोल्ड है, तो आप vit C वाली चीज़ें लें, क्योंकि अगर आप उस टाइम एहतियात करेंगे, vit C वाली चीज़ें सप्लीमेंट या फ्रूट्स या वेजिटेबल्स आप लेंगे तो आप नमूनिया और लंग्स इन्फेक्शन के डिजीज़ से बच सकते हैं। अगर आपको कोल्ड है, आपको फ्लू है, तो वो उसी टाइम क्योर हो जाएगा, वो आगे नहीं बढ़ेगा, यानी कि लंग्स इन्फेक्शन की तरफ नहीं जाएगा, वो नमूनिया की तरफ नहीं जाएगा। तो उस टाइम भी आप, यानी अगर आपको कोल्ड कोल्ड हुआ है, आपको सर्दी लग गई है, आपको नज़ला ज़ुकाम, आपके गले ख़राब हैं, गले ख़राब में vit C बहुत अच्छा असर रखता है। अगर आपके गले ख़राब हैं, जैसे सर्दियाँ आती हैं, सर्दियों में लोग क्या करते हैं, गले ख़राब हैं किन्नू छोड़ दिया, नहीं खाएंगे भाई खट्टा है, नहीं ऐसा मत करें। वही बेसिकली आपके गलों का इलाज है। आप खाएं, बहुत ज़्यादा ना खाएं, डेली हाफ़ ले लें या एक ले सकते हैं, वो आपके गलों का इलाज है। Vit C की deficiency की वजह से भी गले ख़राब हो जाते हैं। तो ये तमाम कुछ सिम्टम्स हैं जो विटामिन डी C की deficiency के मैंने आपको बताए। होपफुली आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी, तो काइंडली मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। और अगर आपने अब तक मेरी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाके फ़ौरन वो भी वीडियोस देखें। Thank you so much.